हाय हेलो दोस्तों, उपस्थित हूँ एक नया वीडियो लेकर जिसमें मैं आपको upi id के बेहतरीन फ़ायदे के बारे में बताऊंगा। इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और नए नए वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन को दबाना न भूलिए। आजकल अधिकतर लोगों के मोबाइल फ़ोन में UPI पेमेंट एप्लीकेशन रहता ही रहता है, जैसे कि Bhim app ले लीजिए या आप Phone pe, Google pay, ETC। तो सबसे पहले मैं UPI के बारे में थोड़ा सा जानकारी देना चाहूँगा। इसका पूरा नाम आपको बता दूं कि unified payment interface है। ये सिर्फ मोबाइल से ऑपरेट होता है और इंटर बैंक पैसा ट्रांसफ़र करता है। एक बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में डायरेक्टली पैसा ट्रांसफ़र करता है, वो भी इंस्टेंटेनियस। इसीलिए हम इसे instant real time payment system भी बोलते हैं। आइए हम Bhim एप्लीकेशन के बारे में। एप्लीकेशन ये UPI का बेस है, जो गवर्नमेंट का ऐप है। इसके अंदर डेली ट्रांजैक्शन लिमिट जो होता है वो आज के डेट में चालीस हज़ार है और पर ट्रांजैक्शन लिमिट बीस हज़ार है और एक दिन में आप दस दस ट्रांजैक्शन तक कर सकते हैं। अदर UPI पेमेंट जैसे कि जो कि प्राइवेट पेमेंट एप्लीकेशन है, तो उसका जो डेली लिमिट है वो वन लाख है और ट्रांजैक्शन लिमिट जो है वो भी वन लाख है और आप उसमें भी दस ट्रांजैक्शन पर डे कर सकते हैं। तो ये सब उनका जो एक उपलब्धि हुआ वो मैं बताया। अब उसके बाद मैं उसके बेनिफिट के बारे में बताता हूँ, जो कि बहुत ही बेहतरीन बेनिफिट है। सबसे पहले पहला जो बेनिफिट है वो आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं पैसे चौबीस घंटे, यानी ट्वेंटी फोर बाई सेवन। आप चौबीस घंटे सातों दिन कभी भी आप पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दूसरा है multiple payment mode. Multiple payment mode मतलब हुआ कि आप इसमें आता है mobile number, Aadhaar number, I F S C plus bank account, UPI mode, Q R code. इससे आप पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। चाहे आप मोबाइल नंबर से कर सकते हैं, चाहे आप आधार नंबर से कर सकते हैं, चाहे आप एफ एस सी या बैंक अकाउंट डालने से कर सकते हैं, चाहे UPI मोड यानी कि जो ही आपने अपना अकाउंट आप उस एप्लीकेशन से लिंक करते हैं तो यहाँ एक UPI कोड बनता है, जो कि आपको सीधा आप अगर UPI कोड अगर किसी के एप्लीकेशन में डालते हैं अदर वाले में, तो वो आपके उस UPI कोड से आपके एप्लीके एप्लीकेशन पे पैसे ट्रांसफ़र करता है, जो कि सीधे आपके बैंक में जाता है। और क्यूआर कोड, ये भी क्यूआर कोड उसी समय जनरेट होता है जिस समय आप अपना बैंक अकाउंट उस एप्लीकेशन से अटैच करते हैं। उससे भी आप पैसे डायरेक्टली ट्रांसफ़र कर सकते हैं, जिससे कि आप स्कैन करता है वो आपके क्यूआर कोड को और डायरेक्टली पैसा बिना बिना कुछ डाले हुए आपके अकाउंट में डायरेक्टली पैसा ट्रांसफ़र होता है। और तीसरा जो है ऑल टाइम पेमेंट, जिसमें कि आपका सबसे पहला आप बिल पेमेंट कर सकते हैं, बिजली बिल पेमेंट कर सकते हैं, फ़ोन बिल पेमेंट कर सकते हैं। दूसरा आता है peer to peer. Peer to peer मतलब हुआ कि आप अपने दोस्तों को पैसे भेज सकते हैं, सगे संबंधियों को पैसे भेज सकते हैं। तीसरा हुआ मर्चेंट पे। मर्चेंट पे का मतलब हुआ कि आप कहीं भी अगर ख़रीदारी करते हैं कोई भी सामान, तो आप वहाँ सीधा उसके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। वो आप पर एक लिंक भेजेगा, आपका जो आपका चाहे मोबाइल नंबर या आधार नंबर या जो भी उससे लिंक हो, वो आपके पर लिंक भेजेगा, उस लिंक पर क्लिक कीजिएगा, डायरेक्टली उसके अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र हो जाएगा। तीसरा जो है, ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, जैसे कि आप कोई भी ख़रीदारी करते हैं, चाहे आप फ़ोन, चाहे फ्लिपकार्ट पे कीजिए, अमेजन पे कीजिए, यहाँ पर अगर कोई भी ख़रीदारी करते हैं तो यहाँ से आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, जिससे कि कुछ डिस्काउंट भी दिया जाता है इस सबसे पेमेंट करने पर। चौथा जो है बेहतरीन फ़ायदे, निगलिजिबल ट्रांजैक्शन चार्जेज, यानी कि आप अगर कहीं भी पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, करते हैं तो कोई भी पैसा नहीं लेता है ये एप्लीकेशन। लेकिन इसमें एक ख़ास बात बता दूं कि जैसे कि हर एप्लीकेशन में एक वैलेट बना होता है, हालांकि भीम एप्लीकेशन में कोई भी वैलेट नहीं है, वो डायरेक्टली बैंक से लिंक है। लेकिन अदर आप एप्लीकेशन में जाते हैं, जैसे कि आप Phone pe में जाइए, चाहे आप फ्लिपकार्ट का एप्लीकेशन में जाइए, चाहे अमेजन पे में जाइए, वहाँ आप एक वैलेट बना हुआ है, वहाँ पर आपको वैलेट में कुछ पैसे जमा करने होते हैं जो कि आप बैंक में ट्रांसफ़र करते हैं तो उसके लिए कुछ चार्जेज लेती है वो बैंक। वैलेट टू बैंक में अगर आप ट्रांसफ़र ट्रांसफ़र करते हैं अपने पैसे तो तीन से चार परसेंट के अबाउट लगभग में आपका पैसे चार्जेज लगता है। लेकिन अगर वैलेट टू वैलेट करते हैं तो कोई भी पैसे नहीं लगता है। तो वो वैलेट कुछ एप्लीकेशन जो प्राइवेट है वो अपना बनाए हुए हैं जहाँ कुछ चार्जेज लगते हैं। लेकिन अगर आप बैंक से बैंक डायरेक्टली ट्रांसफ़र पैसे करते हैं तो इसके लिए निगलिजिबल चार्जेज हैं, कोई चार्जेज नहीं लगता है। पांचवा जो है वो सिक्योर ट्रांजैक्शन है। सिक्योर ट्रांजैक्शन मतलब कि आपका पैसे सेफ जाता है। उसमें सिक्योर ट्रांजैक्शन में जो पहला स्टेप है उसमें single click two factor authentication, यानी कि दो मोड है जिससे कि आप पूरा सिक्योर है कि आपका पैसा कहीं नहीं जाता है। सबसे पहला जो है transaction and UPI ID, mobile number या क्यूआर कोड। अगर आप ट्रांजैक्शन upi id से करते हैं या क्यूआर कोड से करते हैं या मोबाइल नंबर से करते हैं तो सबसे पहला ये मोड है फर्स्ट स्टेप। और दूसरा, आप अगर ये दोनों के डालने के बाद, सारी चीज़ डालने के बाद दूसरे नंबर पे आप UPI पिन से भी, जो दूसरा स्टेप है UPI पिन से भी आप अपना ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, जिससे कि बहुत ही सेफ है, दो स्टेप। और उसी में फिर तीसरा स्टेप जो है, जो कि अकाउंट और बैंक अकाउंट का डिटेल या अपना एफएससी कोड कुछ भी नहीं डालना पड़ता है, वो भी नहीं डालना, तो इस तरह से आपका ट्रांजैक्शन जो है वो सिक्योर है। आप छठे नंबर पे जाइएगा तो सेंड एंड रिक्वेस्ट मनी है, यानी कि सेंड तो करते हैं चाहे अपने दोस्तों से संबंधियों को, लेकिन रिक्वेस्ट का भी जो एक ऑप्शन दिया होता है भीम एप्लीकेशन में, खास करके ये फैसिलिटी अवेलेबल है कि आप आ, किसी के एप्लीकेशन में वो रिक्वेस्ट आप लिंक भेज दीजिए, उस लिंक पर जो ही आपका आ, सामने वाला क्लिक करेगा तो उसका सिर्फ उसमें पिन डालना होता है और पिन डालते ही वो आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र हो जाएंगे। ये फैसिलिटी भी एक बहुत ही बेहतरीन फैसिलिटी है। सातवां जो आता है ऐड मल्टीपल अकाउंट है। भीम एप्लीकेशन में तो सिर्फ एक ही अकाउंट ऐड होता है एक एप्लीकेशन में, लेकिन अदर जितना भी प्राइवेट एप्लीकेशन है, चाहे Phone pe ले लीजिए चाहे Google pay ले लीजिए, तो इसमें आप दूसरे दूसरे बैंक बैंक का भी आप अकाउंट आप इस एप्लीकेशन में लोड कर सकते हैं, यानी कि एक एप्लीकेशन में आप ढेर सारी बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। आठवां जो है वो ऑफलाइन ट्रांजैक्शन है, यानी कि अगर आपके मोबाइल फ़ोन में अगर आपके पास इंटरनेट नहीं है तो आप ऑफलाइन भी ट्रांजैक्शन कर सकते हैं। इसके लिए कोड दिया गया है एक स्टार नाइन नाइन हच, ये आपको क्लिक करने के बाद आप इससे आप ऑफलाइन ट्रांजैक्शन भी कर, कर सकते हैं। नौवां जो है बेस्ट कैशबैक मिलता है। बेस्ट कैशबैक मतलब कि अगर आप कहीं भी पैसे ट्रांसफ़र करते हैं, चाहे आप बिल पेमेंट करते हैं या चाहे आप ऑनलाइन परचेज करते हैं, तो इससे क्या होता है कि अच्छे खासे कैशबैक भी मिलता है कि जो कि बहुत ही बेनिफिट है कि आप अगर आप कैश से कुछ चीज़ की आप अगर ख़रीदारी करते हैं तो कुछ भी नहीं डिस्काउंट दिया जाता है, लेकिन आप अगर ऑनलाइन पेमेंट से कुछ ख़रीदारी करते हैं या पेमेंट करते हैं तो आपको एक बेहतरीन कैशबैक दिया जाता है। और दसवां जो है इंस्टेंट मनी ट्रांसफ़र है कि इंस्टेंट मनी ट्रांसफ़र मतलब कोई भी पैसे आप बहुत सेकंडों में भेज सकते हैं, जो कि एक बेहतरीन और बहुत ही अच्छा है कि आपको बहुत कम समयों में आप पैसे भेज सकते हैं। अगर इसी के आप अगर चले जाएँ ऑनलाइन पेमेंट से, अर्थात आप नेट बैंकिंग से जाते हैं तो नेट बैंकिंग में सबसे पहले आपको बेनिफिशियरी ऐड करना पड़ता है। बेनिफिशियरी ऐड करने में समय लगता है। उसके बाद अगर आप उसमें पैसे भेजते हैं तो कोई आधा घंटा समय लेता है, कोई बैंक कोई बैंक डेढ़ घंटे, कोई बैंक दो घंटे, तो इस तरह से। और कुछ कुछ तो ऐसा समय होता है कि ऐड करने के बाद फिर दूसरे से तीसरे दिन के बाद पैसा जाता है, चाहे NEFT ले लीजिए, RTGS लीजिए, IMPS लीजिए, लेकिन इसमें क्या है इंस्टेंट इंस्टेंट मनी ट्रांसफ़र होता है, यानी कोई भी समय नहीं लगता है। तो यही था बेहतरीन फ़ायदे। अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।